नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। अगर आपके पास वी आई की सिम है उसमें आपको इंटरनेट से रिलेटेड या नेटवर्क इशू आ रहा है तो आज आपकी जो प्रॉब्लम है सोल्व हो जाएगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए। सबसे पहले आपको करना क्या है, जो आपकी वी आई की सिम है उसको अपने मोबाइल के स्लॉट में डाल लेंगे। स्लॉट में डालने के बाद आपको चले जाना है मोबाइल की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको चले जाना है सिम कार्ड मोबाइल नेटवर्क में। यहाँ पे जाने के बाद आपको स्लॉट वन पे ओके कर लेना है, जहाँ पे आपने वी आई की सिम को डाल रखा है। फिर आपको चले जाना है एक्सेस पॉइंट नेम में। एक्सेस पॉइंट नेम में जाने के बाद आपको राइट साइड में नीचे रिसेट का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ से इसको रिसेट करेंगे। रिसेट करने के बाद आपको प्लस के आइकन पे ओके कर लेना है न्यू एपीएन पे। तो आपके सामने कुछ ऐसा पेज खुल जाएगा। जैसे जैसे मैं आपको एपीएन सेटिंग करके बताता हूँ, सेटिंग करके बताता हूँ, आपको सेम टू सेम वैसे सेटिंग कर लेनी है। अगर आप थोड़ा सा भी चेंजेस करते हैं तो आपका जो इंटरनेट है और नेटवर्क इशू है वो वर्क नहीं करेगा। तो आपको नेम में चले जाना है। सिंपली नेम में आपको लिखना है वी आई। देख लीजिए जैसे जैसे मैं लिखता हूँ सेम टू सेम वैसे लिख लेना आपको। V I space four G space connect, okay कर लेंगे इसको। फिर आपको एपीएन में चले जाना है। एपीएन में आपको लिखना है वी आई नेट, ओके कर लेंगे इसको। प्रॉक्सी और पोर्ट को नहीं छेड़ेंगे, यूज़र नेम में चले जाएंगे। यूज़र नेम में आपको करना क्या है, यहाँ पे लिखेंगे आप V I space speed dot net, okay कर लेंगे इसको। पासवर्ड को नहीं छेड़ेंगे, सर्वर में चले जाएंगे। सर्वर में आपको लिखना क्या है, यहाँ पे W W W dot Google dot com, okay कर लेंगे इसको। M M S M S proxy M S port M C C M N C, हमारा एरिया कोड इसके साथ बिल्कुल भी छेड़खानी नहीं करेंगे। जो आपका एरिया कोड है वो अलग है और मेरा एरिया कोड है जो अलग है। अगर आप मेरी तरह सेम टू सेम कर लेते हैं तो आपका जो इंटरनेट है बिल्कुल वर्क नहीं करेगा, तो इसलिए हम इसके साथ बिल्कुल भी छेड़खानी नहीं करेंगे। फिर हमको चले जाना ऑथेंटिकेशन टाइप पे। फिर यहाँ पे आपको करना क्या है, पी ए पी और सी एच ए पी पे ओके करेंगे। ए पी एन टाइप पे चले जाएंगे, यहाँ पे आपको लिखना है डिफ़ॉल्ट, ओके कर लेंगे इसको। फिर आपको ए पी एन प्रोटोकॉल में चले जाना है, यहाँ पे I P four slash I P six करेंगे। A P N roaming protocol में I P four slash I P six करेंगे इसको भी। फिर आपको चले जाना मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग हमारी जो है बैरियर, बैरियर में चले जाएंगे। यहाँ पे आपको अनस्पेसिफाइड से हटा देंगे, जितने भी आपको ऑप्शन दिखते हैं सब पे टिक मार्क कर लेंगे। अगर आपके मोबाइल में इतने सारे ऑप्शन नहीं है तो आपको सिंपली एल टी पर ओके कर लेना है और थ्री डॉट पे आकर इसको सेव कर लेंगे। हमारी जो ए पी एन है वो क्रिएट हो चुकी है, लेकिन इसका यूज़ कैसे करना मैं आपको बता देता हूँ। अपने मोबाइल का एक बार स्विच ऑफ या रिबूट करके आप ऑन करेंगे तो दोबारा आपको ए पी एन सेटिंग में चले जाना है, जहाँ पे आपने ए पी एन को क्रिएट किया है उसी ए पी एन पे आपको ओके करके इंटरनेट का यूज़ करना है। जैसे कि आपकी जो प्रॉब्लम है वो नेटवर्क इशू और इंटरनेट से रिलेटेड प्रॉब्लम थी जो आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाल दूंगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो उस पर लाइक, कमेंट और चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, love you all.